क्या हुआ पुरोहित जी, ऐसे उदास क्यों बैठे हैं? राम मूरत ने बूढ़े पुरोहित जी से पूछा। बहुत बुरा हुआ बेटा, उसके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था। उसके कर्मों की इतनी बुरी सजा उसे नहीं मिलनी चाहिए थी, पुरोहित जी बोले। किसके साथ क्या हो गया? किसे ऐसी सजा नहीं मिलनी चाहिए थी? मैं कुछ समझ नहीं, मैं कुछ समझा नहीं, जरा खुलकर बताएंगे कि क्या हुआ है? राम मूरत ने पूछा। वो मेरा मित्र था, हम दोनों गुरुकुल में साथ में पढ़ा करते थे। कल शाम मुझे खबर मिली कि वो नहीं रहा। पुरोहित जी बोले, तो क्या वो बीमार थे या उनकी उम्र हो चुकी थी? राम मूरत ने पूछा। ना वो बीमार था और ना ही उसकी इतनी खास उम्र थी, उसने तो विष खाकर आत्महत्या कर ली। पुरोहित जी बोले, विष खाकर आत्महत्या कर ली, लेकिन भला क्यों? राम मूरत ने पूछा। बहुत लंबी कहानी है उसकी, इसलिए कहते हैं कि पाप उतने ही करो जितने की ढो पाओ। जब पाप का पलड़ा भारी हो जाता है ना, तो इंसान का संतुलन बिगड़ जाता है। यही शायद उसके साथ भी हुआ, पुरोहित जी बोले। लेकिन उन्होंने ऐसा क्या किया जो उन्हें आत्महत्या करनी पड़ी? राम मूरत ने पूछा। तुम सुनना चाहते हो तो सुनो उस अभागे शिव कीर्तन चतुर्वेदी की कहानी। ऐसा कहकर पुरोहित जी ने शिव कीर्तन चतुर्वेदी की कहानी राम मूरत को सुनानी शुरू की। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में एक पंडित जी रहा करते थे जिनका नाम शीर्षनाथ चतुर्वेदी था। वे शास्त्रों के इतने ज्ञाता नहीं थे, इसलिए लोग अपने घरों की पूजा पाठ उनसे कराने के लिए कतराया करते थे। इस बात का शीर्षनाथ जी को बड़ा अफसोस रहता था। इसलिए शीर्षनाथ जी ने मन में पक्का इरादा कर लिया था कि वे अपने बेटे को प्रकांड विद्वान बनाकर ही दम लेंगे। दिन गुजरे और अब उनका बेटा चौदह बरस का हो चला था और तभी उनकी पत्नी को भयानक ज्वर ने जकड़ लिया और ज्वर ने इतना भयानक रूप ले लिया कि वो ज्वर उनकी पत्नी लीलावती के मस्तिष्क तक पहुंच गया। पंडित जी ने गांव के वैद्य से लीलावती का बहुत इलाज करवाया।
लेकिन लीलावती को वो ज्वर लील कर ही माना। पत्नी की आकस्मिक मृत्यु से पंडित जी को बड़ा आघात हुआ और उनका मन अत्यधिक व्यथित सा रहने लगा। वैसे भी कमाई का एक ही ज़रिया था और वो थी उनकी पंडिताई, जो कि कभी कभार ही चलती थी। जब गाँव के लोगों को कोई पंडित पुरोहित नहीं मिलता था, तब वे मजबूरी में पंडित शीर्षनाथ चतुर्वेदी को बुलाया करते थे। घर में खाने के लाले पड़े थे, इसलिए बेटे शिव कीर्तन की शिक्षा के लिए भला धन कहाँ से आवे? इरादे तो बहुत बड़े थे पंडित जी के कि वे बेटे को बहुत बड़ा शास्त्री बनाएँगे, लेकिन हाथ में फूटी रुपल्ली भी ना थी और इसी बीच में मन की शांति के लिए अपने बेटे के साथ ऋषिकेश आ गए। तब उन्हें वहाँ आकर पता चला कि वहाँ एक गुरुकुल चलता है, जहाँ बच्चों को मुफ़्त में वेदों, उपनिषदों और महाकाव्यों का ज्ञान कराया जाता है। बस बच्चों को वहाँ फ़ीस के बदले अपने गुरुओं की सेवा करनी होती है। अब क्या था, यह सुनकर पंडित शीर्षनाथ चतुर्वेदी का माथा सनक गया और वे उसी वक्त शिव कीर्तन को उस गुरुकुल में भर्ती करवाकर घर वापस चले आए। पांच छह वर्ष बाद शिव कीर्तन ऋषिकेश से प्रकांड विद्वान बनकर लौटा। वो अब लगभग बीस वर्ष का हो चुका था। अब गाँव के लोगों के बीच पंडित शीर्षनाथ चतुर्वेदी का अलग ही रुतबा था, क्योंकि वे तो नहीं, लेकिन अब उनका बेटा वेदों और उपनिषदों का प्रकांड ज्ञाता था। उसे संस्कृत के श्लोक तो मुँह जवानी याद थे। किसी भी कर्मकांड का वो विधि विधान पूर्वक अनुष्ठान कराता था। अब अपने बेटे की विद्वत्ता को देखकर पंडित जी की छाती चौड़ी हो जाती थी और आसपास के पंडितों के सीने पर सांप लौटने लगता था, क्योंकि अब शिव कीर्तन के आगे सबकी पंडिताई ठप हो चली थी। जब शिव कीर्तन की पंडिताई चलने लगी तो शीर्षनाथ ने सोचा कि अपने बेटे का ब्याह कर दिया जाए और एक खूबसूरत सी अच्छे घराने की कन्या को वह बहू बनाकर अपने घर ले आए। बहू का नाम अनुसुईया था। अनुसुईया देखने में बहुत ही सुंदर थी। उसके शरीर का एक एक अंग देखकर लगता था कि जैसे ईश्वर ने उसे बड़ी फुर्सत से गढ़ा था। उसके गदराए यौवन ने एक ही झलक में शिव कीर्तन को दीवाना बना डाला। अनुसुईया बड़ी ही अच्छी गृहिणी साबित हुई, लेकिन कभी कभी शिव कीर्तन को लगता था कि जैसे अनुसुईया के मन में कोई बात है जो वह उससे कह नहीं पा रही है। जब दोनों अंतरंग पलों में होते तो शिव कीर्तन को लगता था कि जैसे अनुसुईया को कुछ खटक रहा है, वो उसके साथ उस पल को जी नहीं रही है, उसका आनंद नहीं उठा पा रही है। लेकिन फिर शिव कीर्तन सोचता था कि शायद सभी महिलाएँ उस पल में ऐसा ही व्यवहार करती हों।
वो अनसुईया को बहुत चाहता था, इसलिए उसकी इस बात को उसने अनदेखा कर दिया और ब्याह के बाद वह हमेशा घर में घुसा रहने लगा था। इसलिए एक दिन पंडित शीर्षनाथ ने उसे सुनाते हुए कहा, भाई, ब्याह तो सभी का होता है, सभी पर जवानी आती है। इसका मतलब ये थोड़ी है कि हरदम औरत के पल्लू में घुसे रहो, काम धंधा छोड़कर घर में बैठ जाओ। और फिर उस दिन के बाद पंडित शिव कीर्तन फिर से अपनी पंडिताई पर लग गए और देखते ही देखते घर में अंधाधुंध पैसा आने लगा। अनुसुईया सिर से पैर तक सोने के गहनों से लद गई। कच्चे की जगह पक्का मकान बनना शुरू हो गया, लेकिन शायद पंडित शीर्षनाथ चतुर्वेदी के भाग्य में पक्के मकान में रहना लिखा नहीं था, इसलिए बड़े पोते पीताम्बर के जन्म के बाद वे स्वर्ग सिधार गए। अब दूसरा बेटा नीलांबर भी पैदा हो चुका था। शिव कीर्तन की तरक्की देखकर गांव के और पंडित जल भुनकर राख होने लगे, लेकिन यह तो केवल शिव कीर्तन ही जानते थे कि वे वो कमाई किस प्रकार कर रहे थे। वे अब पंडिताई से आगे और भी कुछ करने लगे थे। उन्होंने अब लोगों को काले जादू के नाम पर ठगना शुरू कर दिया था। वे लोगों से कहते थे कि इसके बारे में किसी से कुछ मत कहना, वरना कार्य पूर्ण नहीं होगा, मेरी सिद्धि असफल हो जाएगी। जो लोग अपनी तरक्की चाहते, किसी को अपने वश में करवाना चाहते या किसी की दौलत को अपना बनाना चाहते, वे लोग पंडित शिव कीर्तन के पास जाते थे और टोना टोटका करवाकर अपना काम निकलवाते थे। और शिव कीर्तन उन लोगों से पूजा के रूप में कभी लक्कड़ बग्घे का बाल, शमशान की राख, मुर्दे की अधजली खाल, तो कभी उल्लू की आंखें और कंवर बिज्जू का दांत मंगवाते थे। और इन सभी चीजों का इंतजाम वे सब लोग तो नहीं कर सकते थे, इसलिए वे इन सब चीजों के लिए शिव कीर्तन को पैसे देकर ये कहते कि आप इन चीजों का इंतजाम खुद कर लीजिएगा। इस तरह से पंडित जी की निकल पड़ी थी। वे सब चीजें अनुष्ठान में रखते और फिर दूसरे लोगों से पैसा लेकर उन्हीं चीजों को दोबारा भी इस्तेमाल कर लेते। उनके घर का पैसा दिन दूनी रात चौगनी बढ़ रहा था। इसी तरह साल गुजरे और दोनों बेटे सोलह और अट्ठारह के हो चुके थे। बाप के पास अपार संपत्ति थी, इसलिए वे दोनों दिन भर जुआ खेलते, गांव की लड़कियों को छेड़ते।
और रात को मन का खाना ना मिलने पर माँ को मस्त गालियां सुनाकर सो रहते। उन्हें चाहिए था गोश्त और मछली, जो कि अनुसुईया के घर में कभी बनती ही नहीं थी। इसलिए माँ को गालियां सुनाते। आए दिन घर पर शिकायत आती कि उन दोनों ने आज उसकी बहू को खेतों में पकड़ा, कल उसकी बेटी को। वे दोनों तो अधेड़ उम्र की औरतों को भी नहीं छोड़ते थे। और फिर एक दिन हद तो तब हो गई जब एक विधवा ब्राह्मणी को वे दोनों खेतों में घसीट कर ले गए और उसके साथ दुष्कर्म कर डाला। अनुसुईया तक खबर पहुंची तो वह भीतर तक तिलमिला गई और उस रात उसने ना तो रसोई पकाई और ना ही घर में दिया बाती की। जब शिव कीर्तन लौटे तो बोले, ये क्या, घर में आज दिया बाती भी नहीं की और दोनों लड़के कहाँ हैं? मर गए दोनों, इसलिए दिया बाती नहीं की आज। अनुसुईया गुस्से से बोली, क्या बकती हो? और ऐसा कहकर शिव कीर्तन ने अनुसुईया को दो झापड़ रसीद किए। अब अनुसुईया गुस्से में अपना आपा खो बैठी और शिव कीर्तन से बोली, ओ मच्छर गंधा, हाथ मत लगा मुझे, तेरे शरीर की मछली जैसी बदबू इतने सालों से बर्दाश्त करती आ रही हूं, अब तेरी मार बर्दाश्त नहीं करूंगी। तेरे ही पाप हैं जो अब एक एक करके सामने आ रहे हैं, इसलिए ऐसे कुकर्मी औलादें पैदा हुई हैं तेरे घर में। अब शिव कीर्तन ने यह सुना तो वह अपना माथा पकड़कर धरती पर बैठ गया और उसे तब मालूम हुआ कि अनुसुईया अंतरंग पलों में ऐसा व्यवहार क्यों करती थी। लेकिन उस बात को तो सालों बीत चुके हैं, क्या अब भी उस मछुआरन की बदबू मेरे शरीर से आती है? क्या उस सत्यवादी ने अभी भी मेरा पीछा नहीं छोड़ा है? और शिव कीर्तन अपने अतीत के भंवर में गोते खाने लगे। जब उनके पिता पंडित शीर्षनाथ उन्हें गुरुकुल छोड़कर आए थे, वहां उसे कई साथी मिले। उनके पिता ने तो उन्हें वहां छोड़कर अपना कर्तव्य पूरा कर दिया, लेकिन उसके बाद जो उन्होंने वहां भुगता उसे कोई नहीं समझ सकता। उनके सारे बाल मुंडाकर उनके सिर पर शिखा रख दी गई और एक धोती नीचे और एक धोती ऊपर पहनने को दे दी गई। कई लड़कों ने उनसे कुछ कहने का प्रयास किया, लेकिन वो कुछ कह नहीं पाए। वे सभी छात्र हमेशा डरे और सहमे रहते थे, जिसका कारण शिव कीर्तन कभी समझ नहीं पाते थे। और इस तरह से जब शिव कीर्तन को वहां रहते एक महीना बीत चुका था और उस रोज एक गुरुजी उनके पास आकर बोले, सभी छात्र बारी बारी से आचार्य जी की सेवा कर चुके हैं, आज तुम्हारी बारी है। आज मैं तुम्हें विशेष ज्ञान देंगे और याद रहे वो ज्ञान तुम्हें किसी के साथ नहीं बांटना है।
यह सुनकर शिव कीर्तन की खुशी का ठिकाना नहीं रहा और जब रात हुई तो उसके लिए बड़े आचार्य का बुलावा आया और वह खुशी खुशी उनकी कुटिया में पहुंचा। उनकी कुटिया में लालटेन का उजियारा था। वो कुटिया में पहुंचा तो आचार्य ने उससे किवाड़ बंद करने को कहा। उसने खुशी खुशी किवाड़ बंद कर दिए और उस रात आचार्य जी ने उसे जो ज्ञान दिया वो उसे कभी नहीं भूल पाया। आचार्य ने उसके बचपने को कुचल दिया। उसके बाल मन को रौंद कर उन्होंने उस रात उसके साथ कुकृत्य किया। उसने चीखने की कोशिश की तो उन्होंने उसके मुंह में कपड़ा ठूस दिया। वह अपना घायल मन और घायल शरीर लेकर बिस्तर पर लेटा और सारी रात रोता रहा। लेकिन अब उसके साथ छोटे और बड़े गुरु भी यही करने लगे। फिर एक रोज वो इन सबसे तंग आकर गुरुकुल छोड़कर अपने घर लौट आया। लेकिन उसके पिता फिर से उसे यह समझाकर वहीं छोड़ आए कि यह गुरुकुल के कठिन नियमों का पालन नहीं कर पा रहा, इसलिए गुरुकुल छोड़कर चला आया है। अब आए दिन शिव कीर्तन के साथ यही होने लगा। उसे खुद से नफरत होने लगी, खुद से घिन आने लगी। इसलिए एक दिन वो आत्महत्या के इरादे से गंगा के किनारे वीराने में पहुंचा, जहां उसे कोई बचा ना सके, और उसने खुद को गंगा के सुपुर्द कर दिया। लेकिन उसे किसी ने बचा लिया, लेकिन उसे किसी ने बचा लिया जो उसकी ही हम उम्र लड़की थी और उसका नाम सत्यवती था। सत्यवती के प्रेम भरे शब्दों को सुनकर वो अपने दर्द भूल बैठा और जब भी उसे मौका मिलता वो रात के अंधेरे में सत्यवती से मिलने आने लगा। वो एक मछुआरन थी, उसकी देह से हमेशा मछलियों की गंध आती थी। और एक रात जब आकाश में बादल घिरे तो जैसे पराशर ऋषि ने सत्यवती की देह का स्पर्श किया था, उसी तरह उस रात शिव कीर्तन की देह में सत्यवती समा गई। इसके बाद वो कभी भी सत्यवती से अपने प्रेम का इजहार न कर सका। उसकी देह का उपयोग तो करता रहा, लेकिन मन से उसे कभी नहीं अपना पाया। और जब वो गुरुकुल से अपनी शिक्षा पूरी करके वापस आ रहा था तो वो कायरों की भांति उससे मिले बिना वापस चला आया। मतलब अनसुईया को मुझसे मछली की बदबू आती है, तभी वो मेरे नजदीक आने पर उदासीन सी हो जाती थी। अब शिव कीर्तन को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने अनुसुईया से अपने व्यवहार के लिए माफी मांगी।
लेकिन अनुसुईया ने कुछ भी नहीं कहा और बिस्तर पर जाकर लेट गई। उस रात घर में पंडित जी ने भी दिया बाती नहीं की और ना ही कुछ पकाया खाया। आधी रात गए जब नीलांबर और पीतांबर घर लौटे तो पंडित जी ने उन दोनों को घर से निकाल दिया, क्योंकि उन दोनों के कुकर्म गांव के लोग पंडित जी को बताकर चले गए थे और फिर दोनों को पुलिस गिरफ्तार करके ले गई। लेकिन कुछ दिनों बाद वे दोनों जेल से भाग निकले और गांव आकर फिर से वही चोरी चकारी, मारपीट और गांव की बहू बेटियों से बदसलूकी करने लगे। इसलिए गांव वालों ने उन दोनों को गांव से निकाल दिया, लेकिन वे दोनों दूसरे गांव में जाकर वही सब करने लगे। इस बीच वे दोनों कई बार जेल गए और जेल से भाग निकले और फिर एक रात वे सेंध लगाकर पंडित जी के घर में घुसे और उस समय अनुसुईया जाग रही थी। उसने आहट सुनी तो चोर चोर चिल्लाना शुरू कर दिया। तब तक शिव कीर्तन जी भी जाग उठे और उन्होंने जब अपने ही घर में अपने दोनों बेटों को चोरी करते देखा तो लाठी उठाकर दोनों की ओर लपके, लेकिन पीताम्बर ने उनके हाथ से लाठी छीनी और उन पर ही बरसाने लगा। पति को पिटता देखकर अनुसुईया बीच में आ गई और उसकी कमर में एक जोर की लाठी पड़ गई और वो वहीं धराशाही हो गई। इस बीच दोनों बेटे भाग निकले और इधर शिव कीर्तन जी अनुसुईया को संभालने में लग गए और बाद में पता चला कि अब अनुसुईया हमेशा के लिए अपाहिज हो चुकी है। वो सारी उम्र ही बिस्तर पर रहेगी, कभी चल फिर नहीं पाएगी। यह बात पंडित जी ने स्वीकार कर ली और साथ में यह भी स्वीकार कर लिया कि यह सब उनके कुकर्मों का नतीजा है। अब दिन भर बिस्तर पर पड़े पड़े अनुसुईया पंडित जी को कोसती रहती, दिन भर गालियां देती रहती और पंडित जी सहर्ष सुनते रहते, कभी भी जवाब न देते। दिन रात उसकी सेवा करते रहते। अनुसुईया के नहलाने से लेकर रात के सोने तक का सारा काम बिना किसी चिड़चिड़ के वे करते रहते। तब भी अनुसुईया उन पर तरस न खाती और गालियां देती रहती। दिन गुजरे, पंडित जी की पंडिताई कुछ तो उनके दुष्कर्मी बेटों के कारण छूट गई और कुछ उन जजमानों के कारण छूट गई जिन्हें पंडित जी के अनुष्ठानों का कोई लाभ नहीं मिला और पंडित जी को उन सभी ने इस काम के लिए गाढ़ी कमाई दी थी। पंडित जी की सारी जमा पूंजी धीरे धीरे खर्च हो गई।
अनुसुईया के जेवर भी गरीबी की भेंट चढ़ गए, यहाँ तक कि घर के बर्तन भी बिकने लगे। जो उपहार स्वरूप कुछ जमीनें उन्हें मिली थी, वो तो कब की बिक चुकी थी। घर रह गया था, वह भी गिरवी पड़ा था। जैसे तैसे गुजारा चल रहा था और फिर एक दिन सुबह सुबह किसी ने पंडित जी के दरवाजे पर दस्तक दी और जब पंडित जी उनके कहने पर तालाब के बगल वाले खेत पर गए थे, उन्होंने देखा कि उनके बड़े बेटे पीताम्बर की लहूलुहान लाश पड़ी है और उसकी लाश के पास से कुछ घसीटने के निशान भी थे। गांव के लोग उस निशान के पीछे पीछे चले तो काफी दूर पर घास के बीच में नीलांबर का सिर पड़ा था और कुछ दूर पर उसका धड़ पड़ा था। साथ में एक साड़ी भी पड़ी थी। ऐसा लग रहा था कि उन दोनों का ऐसा हाल किसी औरत ने किया है। ये देखकर पंडित जी जरा भी दुखी नहीं हुए और लोगों से कहा कि मैं घर जा रहा हूं, पुलिस आ जाए तो मुझे खबर कर देना। वे घर पहुंचे तो अनुसुईया ने पूछा कि सुबह सुबह कहाँ निकल गए थे? देखो मैं नहाने को बैठी हूं। बस ऐसे ही, चलो मैं तुम्हें नहला देता हूं। और ऐसा कहकर पंडित जी ने अनुसुईया को नहलाया, फिर खुद नहाकर खाना पकाने बैठ गए। उस दिन उन्होंने अनुसुईया की मनपसंद कढ़ी और चावल बनाए। अनुसुईया को खाना परोस कर बोले, तुम्हें आपत्ति ना हो तो मैं भी आज तुम्हारी ही थाली से खा लूं। उस दिन पंडित की आंखों में निर्मलता देखकर अनुसुईया की आंखें भर आई और उसने खुद ही पंडित जी के मुंह में कढ़ी चावल का निवाला डाला और फिर पंडित जी ने भी अनुसुईया को कढ़ी चावल का निवाला खिलाया। दोनों एक दूसरे को खिला ही रहे थे कि तभी दोनों के गले में तेज दर्द हुआ तो पंडित जी बोले, पंडिताइन, आज मेरे और तुम्हारे सभी दुख दूर हो जाएंगे क्योंकि मैंने खाने में विष मिलाया है। अब पंडिताइन भी अपने इस जीवन से ऊब चुकी थी और आज उसने मछली की बदबू का ख्याल न करते हुए पंडित जी को अपने सीने से लगा लिया और उनके चरण स्पर्श करके लरचती आवाज में बोली, मैंने तुमसे ही प्रेम किया है मेरे मच्छरगंधा। ये सुनकर पंडित जी मुस्कुराए, अनुसुईया भी मुस्कुराई और दोनों ने अपने प्राण त्याग दिए। कहानी सुनाते सुनाते पुरोहित जी की आंखें भर आई और वे राम मूरत से बोले, उनके गांव का एक व्यक्ति ये खबर लेके आया था। तो ये थी मच्छरगंधा पंडित की कहानी, राम मूरत बोला। और दोनों की बातें मित्रों यूं ही चलती रही।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।